हरी भोजन नगर जाने रम्या चेंबर तेरी भोजन नगर साधो रम्या बर तेरी।
आइए चलते हैं राजस्थान के ऐसे अभयारण्य में जिसे कहते हैं काले हिरणों का संसार, और वो है तालछापर अभयारण्य। तो या तो तालछापर अभयारण्य बोल दो या काले हिरणों का संसार बोल दो, सामने वाला पहचान जाएगा कि आप राजस्थान के किस अभयारण्य की बात कर रहे हो। ये जो अभयारण्य है ये राजस्थान के चूरू जिले में है। यहां आ जाइए, ये है राजस्थान का चूरू जिला और यहां पर है तालछापर, या क्या बोल दें इसको, काले हिरणों का, हालांकि सही होता है हरिण, लेकिन मैं इसको लिख रहा हूं काले हिरणों का संसार। ये जो अभयारण्य है ये क्षेत्रफल के आधार पर राजस्थान का तीसरा सबसे छोटा अभयारण्य है और इसका क्षेत्रफल है सात पॉइंट एक नौ वर्ग किलोमीटर। सबसे छोटा कौन सा है फिर से बता देता हूं, समय समय पर जब बात रिपीट होती रहती है तो दिमाग में बहुत अच्छे से सेट भी हो जाएगी। तो बोलते रहो, सबसे छोटा अभयारण्य कौन सा है? अलवर में स्थित कौन सा? सरिस्का ए। सरिस्का ए, जो सरिस्का को ही तोड़कर बनाया गया था। कब तोड़ा गया था? छब्बीस जून दो हज़ार बारह को। वाह, आपको तो सब ध्यान हो गया। कितना एरिया बताया था मैंने आपको? तीन पॉइंट जीरो एक किलोमीटर स्क्वायर। अच्छा, दूसरा सबसे छोटा अभयारण्य कौन सा बताया था आपको? ध्यान करो, ध्यान करो, ध्यान करो। सज्जनगढ़, कहां पर? उदयपुर में। ये आ जाओ यहां, उदयपुर ये रहा, और यहीं पर सज्जनगढ़। सज्जनगढ़ के बारे में बताई थी ना बहुत सारी बातें। कितना एरिया है पहले एरिया बताओ। पांच पॉइंट एक नौ वर्ग किलोमीटर, और ये राजस्थान का दूसरा सबसे छोटा, सरिस्का ए पहला सबसे छोटा, और ताल छापर आज तक, अर्थात अप्रैल दो हज़ार बीस में जब मैं ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूं तो आज तक ये स्थिति है। ठीक है। अच्छा, ताल छापर को पढ़ने के लिए अब मैं आपको एक इमेज की तरफ लेकर चलता हूं। ये आ गई इमेज, और इस इमेज में अब जितने भी चित्र हैं इन चित्रों के माध्यम से ताल छापर की संपूर्ण जानकारी ले लेंगे। देखो, सबसे पहले इसी पर मैं गोला करता हूं और अलग कलर से करता हूं, क्योंकि हमने नाम ही इसको दिया है क्या, काले हिरणों का संसार। तो सबसे पहले तो काला हिरण ही लेना पड़ेगा। इसको बोलते हैं काला हिरण या कृष्ण मृग। काला हिरण या कृष्ण मृग, ये यहां पर बहुत हैं और राजस्थान में इन कृष्ण मृग के लिए ताल छापर अभ्यारण्य बड़ा प्रसिद्ध है। हालांकि ऐसा नहीं है कि ये काले हिरण यहीं मिलते हैं। जैसलमेर बाड़मेर में अगर जाएंगे राष्ट्रीय मरु उद्यान में तो वहां पर भी आपको ये काले हिरण मिलेंगे, लेकिन मुख्य रूप से राजस्थान के चूरू जिले में स्थित ताल छापर में ये देखने को मिलते हैं। ठीक है। अच्छा, अब और जो बाकी चित्र हैं एक एक करके हम उनकी भी जानकारी ले लेते हैं। एक तो देखो, ये एक हंस की प्रजाति का ही एक पक्षी है, हंस है, हंस की ही प्रजाति का है, और इसको बोलते हैं grey land goose. Grey land goose भी बोल देते हैं या ग्रे लैग गूज भी बोल दिया जाता है। गूज जो कि हंस होता है, तो ये मैं लिखता हूं ग्रे लैंड गूज। ठीक है भैया, क्या विशेषता है इसकी? ये जो ग्रे लैंड गूज है, <clears throat> सॉरी, ये हंस की प्रजाति में सबसे लाडला पक्षी कहा जाता है। अर्थात यदि कभी कहा जाए कि हंस प्रजाति में हंस प्रजाति का लाडला किसे कहा जाता है, तो इसी को कहा जाता है, हंस प्रजाति का लाडला। ठीक है साहब, इसका साइंटिफिक नेम ध्यान रखना। इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है एंसर एंसर, एंसर एंसर, ये इसका साइंटिफिक नेम है। बस यहां पर ये आपको बहुत देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा देखना ये दूसरा भी क्या है, ये भी तो एक बतख ही है, ये वाला, ये वाला, ये भी बतख ही है। और ये है बार हेडेड गूज। क्या बोलते हैं इसको, यहीं पर लिख दें बार हेडेड गूज। अच्छा, यो मानना बार यानी कि ये बाहर से आया है। बाहर से कहां से आया है? ये आया है उड़ता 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 तिब्बत के पठार की तरफ से। तिब्बत की तरफ से यानी ये मैप देखो, यहां पर इस साइड में है तिब्बत का पठार, तो ये तिब्बत के क्षेत्र से उड़ता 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 आया और हमारे राजस्थान के तालछापर में आया। और इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है एंसर इंडिकस। बहुत मिलेगा आपको यहां पर, घूमने जाओ। क्या है? एंसर इंडिकस। ठीक है साहब। अच्छा ये देखना, अरे वाह, ये क्या, ये तो एक बाज है। अच्छा पहले मैं एक बार इन सबको सर्किल को हटा दूं जो देख चुके। ये हटाया, ग्रेलैंड गूज हटाया, बार हेडेड गूज हटाया जो तिब्बत की तरफ से आया, ये कृष्ण मृग को यहां से हटा दिया सर्किल, और ये नीचे जो लिखा हुआ है इसको ये यहां से हटा दिया। ठीक है। अच्छा अगला ये जो एक बाज है ये भी आपको यहां पर बहुत मिलेगा, और ये जो बाज है ये है शिकारी बाज, यानी कि ये छोटे अपने से छोटे जीवों का शिकार कर लेता है। और इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है लागर फाल्कन। ध्यान रख लेना, ये आपको देखने को मिलेगा यहां पर, लागर फाल्कन। कुछ किताबों में इसका नाम लेगर फाल्कन लिखा हुआ है, लेकिन सही लागर फाल्कन है। ठीक है। अच्छा आगे देखिए, यहां पर ये एक ऋषि का चित्र बनाया हुआ है।
ये कौन से ऋषि हैं? ध्यान करो, ये वही ऋषि हैं जिन्होंने अर्जुन को महान धनुर्धर बना दिया था। यानी कि अर्जुन के गुरु, क्या नाम था? गुरु द्रोण। गुरु द्रोण। ये गुरु द्रोण यहां क्या कर रहे हैं? तो भैया बात ऐसा है, ये मान्यता है, ये बताया जाता है कि यहीं ताल छापर के क्षेत्र में ही महाभारत काल में गुरु द्रोण का आश्रम हुआ करता था और उन्हीं के नाम से ही इस ताल छापर को पहले छापर द्रोणपुर के नाम से जाना जाता था। ठीक है, किस नाम से? छापर। क्या? द्रोणपुर। क्यों? क्योंकि गुरु द्रोण का यहां आश्रम पहले हुआ करता था मान्यता के अनुसार। ठीक है, अच्छा अब अगर ये वाला पक्षी हम देखें, ये वाला, तो इसको कहते हैं हमारे राजस्थान में कुरजां पक्षी। सुना है ना बहुत सारा नाम आपने, कुरजां पक्षी, या इसको हम बोलते हैं डोमिसेल क्रेन। अच्छा, तो यही है क्या डोमिसेल क्रेन? डोमिसेल क्रेन। तो ये पक्षी तो बहुत दूर से आया है, बहुत दूर से, और हमारे राजस्थान में घूमने के लिए आया है। कहां से आया है? इसके लिए आपको चलना पड़ेगा तिब्बत का पठार, सॉरी तिब्बत का पठार नहीं, इसके लिए आपको चलना पड़ेगा पामीर का पठार। ये इधर आ जाओ, ये यहां पर इस जगह, ये पामीर का पठार है जो आपके तजाकिस्तान में भी आता है, अफगानिस्तान में भी आता है। इस जगह पर, यहां से इस पामीर के पठार से आया है। ध्यान रखना, पामीर के पठार को कहा जाता है दुनिया की छत। क्या कहते हैं? दुनिया की छत। किसको कहते हैं? पामीर के पठार को। यहां से उड़ता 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 आया और ये हमारे राजस्थान में यहां इस जगह पर यहां पर आया डोमिसेल क्रेन। ये अपने साथी की तलाश में लंबी लंबी यात्राएं करते हैं और राजस्थान में विरह का जो प्रतीक होता है वो कुरजां पक्षी होता है। और ये जो कुरजां पक्षी, ऐसा नहीं है कि चूरू के ताल छापर में ही देखने को मिलता है। अगर आप Jodhpur में जाओगे तो Jodhpur में एक जगह है फलोदी, और फलोदी तो इन कुरजां पक्षियों के लिए बहुत फेमस जगह है पूरे इंटरनेशनल लेवल पर। अगर वहां कभी जाओ तो वहां आपको 15 से 20 हजार की संख्या में ये कुरजां पक्षी मिल जाएंगे। कहां की बात कर रहा हूं मैं? Jodhpur. ये मैप से दिखाता हूं, ये आ जाओ यहां Jodhpur. Jodhpur में क्या है? फलोदी। तो ये फलोदी में आपको बहुत बड़ी संख्या में मिलेंगे, लगभग बीस हजार या बीस हजार से भी ज्यादा आपको मिल सकते हैं। क्लियर? ठीक है, तो ध्यान रखना, कुरजां पक्षी है, विरह का प्रतीक है, पामीर के पठार से आया है। पामीर का पठार जिसको दुनिया की छत कहा जाता है, इसी को हम कहते हैं इस कुरजां पक्षी को डोमिसेल क्रेन। और राजस्थान में Jodhpur के फलोदी में भी ये बहुत बड़ी संख्या में मिलता है। ठीक है, अच्छा अब अगर देखें तो ये देखना जरा, राव जोधा का चित्र क्यों लगाया? इसलिए लगाया क्योंकि यहां पर इसी के पास में, ताल छापर के पास में ही एक जगह है बीदासर, और बीदासर जो है वो राव जोधा के पुत्र बीदा के नाम से बसाया हुआ कस्बा है। इसीलिए हमने राव जोधा का चित्र यहां पर लगाया, क्योंकि राव बीदा का चित्र मुझे मिला नहीं। तो ये ध्यान रखना कि ताल छापर के पास में एक कस्बा है बीदासर, जो किसके नाम से बसाया गया था? राव जोधा के पुत्र राव बीदा के नाम से बसाया गया था। और यहीं पर ही पास में एक जगह है गंगापुर, जहां पर राव बीदा की छतरी बनी हुई है। छतरी का अर्थ यह है, जब राव बीदा की मृत्यु हुई तो उनके मृत्यु स्थल पर एक स्मारक बना दिया गया जिसको हम छतरी कहते हैं। ठीक है, ओके, बस इतनी ही बात है इनकी। अब थोड़ा सा ध्यान देना, ये कुछ घास के चित्र बनाए हुए हैं यहां लगाए हुए हैं, सॉरी, ये घास के चित्र। तो यहां पर आपको कुछ घास मिलेगी, कुछ झाड़ियां भी मिलेंगी, ये ध्यान रखना। एक तो यहां पर एक जो घास मिलती है वो है मोथिया घास, बड़ी नरम है और ये क्वेश्चन पूछा हुआ भी है। मोथिया घास मुख्य रूप से राजस्थान के किस अभयारण्य में मिलती है? तो ताल छापर अभयारण्य। मोथिया या मोथा घास भी इसको बोलते हैं, मोथिया या मोथा घास, ठीक है। इसके अलावा ध्यान रखना, यहां की जो भूमि है वो क्षारीय है, यानी कि भूमि में नमक ज्यादा है, लवण ज्यादा है, और उस नमकीन भूमि में यहां पर एक झाड़ी उगती है, उस झाड़ी को कहते हैं लाना। कौन सी झाड़ी? लाना। अच्छा, इसी के साथ एक और बात ध्यान रखना, ये जो मोथिया मैंने बताया इसका एक साइंटिफिक नेम है, तो ये साइंटिफिक नेम से भी कई बार पूछ लिया जाता है। इसको बोलते हैं मोथिया साइप्रस रोटेंट्स या सेटेंट्स। मोथिया साइप्रस रोटेंट्स, रोटेंट्स या सेटेंट्स, इस नाम से इस घास को बोला जाता है। तो ये था हमारा ताल छापर अभ्यारण्य, और इस ताल छापर अभ्यारण्य के बारे में हमने बात की। हमने बात की गुरु द्रोण के बारे में कि गुरु द्रोण का पहले यहाँ महाभारत काल में आश्रम था, इसीलिए इस क्षेत्र को कहते थे छापर द्रोणपुर। हमने यहाँ पर बात की काले हिरणों की या काले हरिण की, जिसके कारण ताल छापर को कहा जाता है काले हिरणों का संसार। ताल छापर अभ्यारण्य जो क्षेत्रफल के आधार पर आज तक, जब मैं लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूं अप्रैल 2020 में, तो आज तक क्षेत्रफल के आधार पर यह राजस्थान का तीसरा सबसे छोटा अभ्यारण्य, जिसका क्षेत्रफल 7.19 वर्ग किलोमीटर है। राजस्थान के ये चूरू जिले में स्थित है। फिर हमने यहाँ बात की, यहाँ कुछ प्रजाति के हमको हंस भी देखने को मिलते हैं। एक तो हो गया आपका ग्रे लैंड गूज, जिसको हम एंसर एंसर भी बोलते हैं, और ग्रे लैंड गूज को कहा जाता है हंस प्रजाति का लाडला। इसके अतिरिक्त हमने देखा बार हेडेड गूज, जो तिब्बत के पठार से उड़ता हुआ और फिर राजस्थान के ताल छापर में आ जाता है, उसको कहा जाता है एंसर इंडिकस। इसके अलावा हमने यहां पर एक बाज भी देखा, और वो बाज शिकारी प्रजाति का बाज है, हालांकि बाज शिकारी ही होते हैं, छोटे जीवों को खाते हैं, और वो है लागर फाल्कन। इसके अलावा फिर हमने यहां पर देखा कि कुछ झाड़ियां भी उगती हैं, घास भी उगती है। घास जो है वो बहुत नरम घास होती है, जिसको मोथिया बोलते हैं।
या जिसको मोतिया साइप्रस रोटेंट्स या सेटेंट्स भी बोला जाता है। और ये जो घास है ध्यान रखना, ये जो काले हिरण हैं इनको बहुत पसंद है, बहुत बहुत नरम घास होती है। इसके अतिरिक्त यहाँ की क्षारीय भूमि में एक झाड़ी भी उगती है जिसको लाना कहा जाता है। फिर हमने जोधा के माध्यम से यह भी देखा था कि राव जोधा के एक पुत्र थे बीदा, और बीदा ने ही यहीं पर पास में एक कस्बा बसाया था और यहीं पास में ही गंगापुर गांव है, गंगापुर स्थान है, जहां पर राव बीदा की छतरी बनी हुई है और वहां पर मेला भी बढ़ता है। इसके अलावा कौन सा और चित्र रह गया जिसका मैंने रिपीट नहीं किया? हाँ ठीक है, कुरजा। फिर हमने कुरजा पक्षी की भी बात की, तो कुरजा पक्षी जो विरह का प्रतीक है, अपने साथी की तलाश में लंबी लंबी यात्राएं करता है और राजस्थान में यह विशेष रूप से पामीर के पठार से आता है। पामीर का पठार जिसे दुनिया की छत कहा जाता है। ये जो कुरजा पक्षी है तालछापर में भी देखने को मिलता है और इसके अतिरिक्त राजस्थान के Jodhpur जिले के फलोदी में बहुत बड़ी संख्या में पंद्रह बीस हजार से भी ज्यादा की संख्या में यह कुरजा पक्षी हमको देखने को मिल जाता है। तो ये थी हमारी तालछापर की बात। अब नेक्स्ट वीडियो में किसी और अभ्यारण्य में हम घूमने के लिए चलेंगे। धन्यवाद, thank you और जय हिंद।